जो अपने पास है अभी हमारी स्थिती क्या होती हमको किसी ने कुछ अच्छा दिया ऑप पॉन बजारो भई यह मंजीरा कोई बाल लक ही होगो नेक दिर शांत रखो अभी किसी ने कोई अच्छी वस्तू दी आपने मोई ये पटका दियो अब पटका देते अच्छी है तो हमारे मन में स्थिति क्या आज़त इसको रखो समाल के रखो पर ठाकुर जी ये आपके चित में आचुके हैं या ठाकुर जी आपको अपना बना चुके तो आपके स्थिति क्या होगी किसी भी वस्तू के प्रती आपके चित में ये भावना आएगी नहीं ये बहुत अच्छी इसको रख लो कोई प्रदान करेगा आप लेंगे जरूर पर उसको रखेंगे नहीं कोई और दिखेंगे आना आपको तो आप उसको दे दोगे आप अपने आँ संग्रहित नहीं कर सकते ये एक सिंटम है ठाकुर जी का जीवन में होने का कि आप आपकी स्थती प्रदान करने की होगी मांगने की नहीं लेने की नहीं रखने की नहीं होगी देने की स्थती हो जाएगी बांटने की स्थती हो जाएगी और हमारे ब्रजभाशा मैं कहूं तो लुटावे की स्थती है जाएगी लुटाओगे और कचुना है तो स्वेहम कोई लुटाए दोगे सांसारी स्थिती में इखटा करने का मन होता है पर भक्तिपत पर जवाब चलते हैं तब देने का मन होता है लुटाने का मन होता है बांटने का मन होता है नंद बाबा लुटा रहे हैं भर करके और उसमें भी ये विचार नहीं कर रहे हैं कि कौन सी वस्तु किसके पास जानी चाहिए सब योग दिख रहे हैं नंद बाबा को तो ठाकुर जीवन में आएंगे तो दूसरी स्थिति क्या होगी कि आपको सब स्रेष्ट दिखेंगे कोई कम जादा बड़ा छोटा इस प्रकार आप किसी का अनुपात नहीं करोगे सब आपको सम दिखाई देंगे आपको सब अच्छे ही लगेंगे नंद बाबा अटारी पर खड़े है करके लाखेन के रतन उड़ा रहे हैं सामन ये नहीं देख रहे हैं कि किसके हाथ में जा रहे हैं बस लुटा रहे हैं क्योंकि सब योगे लग रहे हैं नंद बाबा को ठाकुर्जी जीवन में आएंगे तो दूसरी स्थिति क्या होगी सब में योगेता का दर्शन होगा नंद बाबा आनंद में फूल रहे हैं सुख में भर गए हैं सब ब्रजवासी आनंद में भर के नाच रहें गा रहे हैं इतने मही कंस के द्वारा भीजी गई प्रथम राक्षसी आई जिसका नाम क्या है? पूत नाम बहुत ध्यान से सुनियेगा सब लोग ठाकुर जी जब जीवन में आते हैं तो सबसे पहले हमारे अंदर कौन से अवगुन का नाश करते हैं ठाकुर जी जब जीवन में आते हैं तो ये राक्षसों की श्रेणिया ये हमारे अवगुन ही हैं हमारे चित्त के अब जैसे पूत ना, अगासर, बकासर, धेनुकासर, केसी, अरिष्टासर, व्योमासर ये सारे हमारे अंदर ही अवगुन हैं एक-एक अवगुन को ठाकुर जी नश्ट कर रहे हैं सीक्वेंस से वो हमारे चित्त के ही अवगुन है तो जब ठाकुर जी चित्त में आते हैं तो सबसे पहले किस अवगुन का नाश करते हैं तो पूतना का पूतना का अवगुन क्या है अविद्या क्या है अविद्या, अविद्या का मतलब सामान्य भाषा में कहूं तो अज्ञान, अज्ञान को ही अविद्या कहते हैं वही पूतना है, जिसको सही और गलत की पहचान नहीं होती, उमर हो गई 60 साल लेकिन फिर भी नहीं पता कि सही गलत क्या है, इतना बोध नहीं है जिसको, ऐसे व्यक्ति को अज्ञान ही कहा जाता है, क्या उचित है, क्या अनुचित है, इतना बोध भी जिसको नहीं है, उसको अज्ञान ही कहा जाता है, तो ठाकुर्जी जीवन में आएंगे, सबसे पहले अविद्यानस्ट हो जाएगे, अर्जुन का क्या नश्ट हुआ था, अविद्यानस्ट हुए, उसका अज्ञान ही नश्ट हुआ, अज्ञान नश्ट होगा दुग्यान आएगा, तो सीधी बार ठाकुरी सबसे पहले आकर के अज्ञान ताकु नश्ट कर देते हैं, आप देखिएगा, वैश्नव जो होते है वैश्णव व्यक्ति के पास में ऐसी द्रिष्टी होती है कि वो सामने वाले के आव भाव से पहचान जाता है कि यह कितने पानी में है अब यहां इतने सारे तिलक वाले सब बैठे तो हैं वैश्णव जन पता नहीं आप लोगों ने अनुभव किया कि नहीं किया पर नित्य नाम जाप करने वाले नित्य उर्दपुंड तिलक लगाने वाले नित्य कंठी माला धारन करने वाले एकादिशी निष्ठा करने वाले नाम जप निष्ठा करने वाले वरंदावन को भजने वाले अपने गुरू का नित्य स्मरन करने वाले ऐसे जितने वो बनने से पूर्व सांसारिक इस्थिती में आपको अच्छा लगेगा नाचने गाने में ब्या में आधी में आधी आधी सब में पर जैसे आप वैश्णव होते चले जाते हो फिर किसी के ब्या में जाने का भी मन नहीं होता है विवेक बुद्धी जाक्रित हो जाती है विवेक बुद्धी आपको सही और गलत की पहचान कराने लग जाती है किसी भी व्यक्ती को देखते ही आप पहचान जाओगे कि ये कैसा होगा हमारे पास कोई सिक्ट सेंस नहीं है ये वैश्णव भेश की कृपा है कि प्रणाम करने वाला व्यक्ती वो वास्तों में वरंदावन किस रूप में भजता है वो गुरु परंपरा में है के नहीं है वो एकादिशी निष्ठा करता है के नहीं उसके प्रणाम से ही पता चल जाता है कि वो है के नहीं उस इस्थिती में है कि व्यक्ति के रूप से ही पता चल जाता और यह कोई अलग से हमको कोई सिक्सीन्स नहीं बिलता यह वह वैश्णव वैश्णव तासे ही आपको विवेग बुद्धी जाग्रित हो जाती है कौन व्यक्ति चिकनी चुपड़ी बातें कर रहा है कौन व्यक्ति केवल बैलाने फुसलाने के लिए अच्छी अच्छी बातें कर रहा है कौन व्यक्ति वास्तविक बोल रहा है कौन व्यक पर एक यह भी प्लस पॉइंट है कि आप व्यक्ति को पहचानने लग जाते हों आप स्थिती को पहचानने लग जाते हों आप माहौल को पहचानने लग जाते हों तो भगवान क्या करते हैं जीवन में आते हैं विवेग बुद्धी जाग्रित कर देते हैं मैं कहा करता हूं व्यक्ति को पहचानने के लिए तीन चीज़ों पर ध्यान रखा करो किसी से भी मिलो उसकी तीन चीज़ें देखो सबसे पहला नित्रम उसकी आँखें देखो कर अउसकी आखें यह इंदी चपल है आखें यह इनी चतुर इनैं यह बहूत मटक रही हैं स्थ्र नहीं हो रही एक जगए तो यह बात निश्चित है कि व्यक्ति भी इस तिर ये इस्थिर नहीं मनचला व्यक्ति हो सकता है नेत्रम और दूसरी बात वक्त्रम उसके शब्दों को सुनो उसकी वानी को सुनो वो जब बोलता है तो किन शब्दों का प्रयोग करता है उन शब्दों से भी आंकलन लग जाता है कि वो व्यक्ति कैसा खाता पीता होगा और तीसरी चीज पर ध्यान दो, विकारेण, वो जब बैठता है तो बैठता कैसे है, चलता है तो चलता कैसे है, जब लेटता है तो लेटता कैसे है, अब आप लोग कता सुनते हो, कता सुने में इतनी मुद्राइं बदलते हैं श्रोतागन, कभी इस पाम को उपर कर लेंगे कभी 이상म को उपर कर लेंगे कभी दोनों पाम हिए खोल के यह बैठ जाएंगे कभी दोनों पामों हम सत्य बता रहे हैं साथ दिन में आप हमसे पूछो कि महाराई सबसे बड़े श्रोता को हैं तो मैं दस श्रोता गिन के उपर मंच बले आऊंगा जिनकी मुख की आक्रती चार घंटा एक सी रहती है अब हम वकता हैं हमारे प्य रहलेंगे इने ऐसे ही रहेखे ऐसे ही श्रोता गेर यह सुछो को भी यह slight की पूरी कथा सुनने चाहिए उसके शरीर में बार-बार विकार आते हैं बार-बार आसं बदलए की इच्छा होती है तो उसका मन इस्तिर नहीं है उसका हम इस्तिर होग कई बार एक या दो मुद्राओं में पूरी रात काट देता है नित्रा में ज्यादा आसन ने ज्यादा करवट नहीं लेता तो तीन चीजों से व्यक्ति के मन की स्थिती पता चलती है नेत्रम वक्त्रम और विकारेण लेकिन इसमें भी अगर आप वैश्नव बन गए वैश्नव व्यक्ति को तो चार बातें सुन ले वो सामने वाले सो तो पता चल जाएगा कि ये ये उचित है कि नहीं है ये अनचित है वैश्णव व्यक्ति को विवेक बुद्धी प्राप्त हो जाती है तो पूतना भगवान को मारने के लिए आई कंस न उसको भेजा पूतना ने कहा हमें रूप बदल करके जाऊंगी अपने पयोधर में विश लगा के जाऊंगी दस दिन के अंदर जितने बालकों ने जन्म लिया सब के पास जाजा करके बालकों को पयोधर पिलाऊंगी विश पीते ही बालक मर जाएंगे और इन्ही नवजात बालकों में आपका सत्रू कृष्ण भी मर जाएगा कंस बोला प्रयास कर लो निकल पड़ी पूतना असंखे बालकों को मार दिया पूतना ने पूतना के नेत्र इतने सुंदर नसिका इतनी सुंदर मुस्कान इतनी सुंदर चाल इतनी सुंदर उसका इतना सुन्दर उसके तन से आने वाली सुगनधी इतनी सुन्दर। उसके केश इतनी सुन्दर। अरे सरवांगन रोम सुन्दर हे पूतना का। जैसे गजगामनी चाल बीतर फेंन गोकल में प्रवेश करती है फूतना। सब ब्रिजवासी नाच रहें गा रहें लिकिन जहां जहां से पूतना निकलती है और जैसे ब्रिजवासियों के उस पर द्रश्टी पड़ती है कि वे सब अपना उठ सब मनाना भूल जाते हैं सब उसी को देखने लग जाते हैं ओहो कितनी सुन्दर अरे स्वयम तो उस पर आ सकत हुए ही दूसरे गाने वाले को देखियो कितनी सुन्दर जा रही है एक ब्रिजवासी तो दोड़ा दोड़ा अपनी मैया के पास गयो मैया तु मेरे पीछे पड़ी रहे है ब्या कल ले ब्या कल ले मैया आज मेरो ब्या करा दे तू बोले अरे भया केवल गोप गौल ही उस पर मोहित नहीं हुए गोपियां भी मोहित हो गए शिमत भागवत जी में वरणन है कि जैसे पूतना को गोपियों ने देखा तो गोपियां बोली अरी बहन हमारी बात तो सांची निकसी वो ले कैसे वो ले कल नद्र जी को लाला देखो त एक लक्षमी चली आ रही है कितनी सुंदर है पूतना कि सब उसके रूप पर मोहित हो गए पूतना ने आकर के कुछ गोपियों से पूछा यह उत्सव जा बालक के हैवे की खुशी में है रहे हो वो बालक कहां मिलेगो वाके दर्शन कहां कु होंगे गोपियां तो मार की बता ना भूल गए उसकी वानी सुन करके उसके शब्त सुन करके सब देखती रहे गए उसको पूतना ने चुटकी बजाई अरी आप सम पूछ रही हूँ यह जाके का जे उत्सव मन रहो वो बालक कहां मिलेगो अरी बहन यह दो ब्रक्ष दिख रहे हैं ना यह ब्रक्ष जा आंगन में वही हैं वो बैलक चली जा पूतना ने सब को आकरिष्ट कर लिया जैसे ही नंद भवन में प्रवेश किया गोदी में लिये बैठी हैं यशोदा महिया लाला छे दिना के हैं बस अभी छे दना के ठाकुर जी को भागो जी मैं ऐसा भी भाव बताया कि कितने महीनों तक तो ठाकुर जी को दिखाया ही नहीं यह शोदा महिया ने किसी को जब दिखावे की बारी आती तो नेक बस चरण दिखाती है लाला के और फिर छुपा लेती है अपने पास इतनों प्रेम से रखती है लाल जी को पूतना आई पूतना को देखती ये सोधा मैया भी एक बार को मोहत हैं बोले आहा कितनी सुंदर अरे विधाता काश इतनी सुंदर तेने मेरे लाला के ताहीं बहु बेजी होती वही तो भ्या कराती है अपने लाला को ठाकुर्जी गोद में पड़े पड़े मंद मंद मुस्काय के रहें मैया रुख जा भी बहु को रूप दिखाऊं तो है कैसी बहु है पूतना जैसे ही गई ये शोधा मैया से जाकर के प्रणाम अरी भेन कहा सो आई हो बड़ी सुंदर हो बोले पास के गामते आई हूं पूशी की बढ़ाई देवे आई हूं नेक दियों तो कैसो लाला आपको ये शोधा मैया ने कोई विचार नहीं किया उसका सुंदर रूप सुंदर आवरण जान करके तुरूंत उसकी गोद में अपने ठाकुर्जी दे दिये प्रिया एक बात बहुत देखो ये लीला हैं तो सब आपने सुनिये पर इन लीलाओं में कहीं रहस्त छिपें हैं यशोधा कौन है मैं आप हम सब यशोधा हैं और श्री कृष्ण कौन है हमारी भक्ती ही श्री कृष्ण है कई बार हम उन लोगों के सामने अपनी भक्ती को प्रकट कर देते हैं जो उसके अधिकारी नहीं होते हैं सदेव याद रखना दस नाम अपराद हैं उन दस नामा अपराद में एक अपराद यह भी है कि अनधिकारी के सामने अपनी भक्ती प्रकट करना जो अधिकारी नहीं है जो योग्य नहीं है उसको बताना हम तो इतना भजन करते हैं। हम तो इतनी कठा सुनते हैं। हम तो वर्णावन जाते हैं। अब वो सामने वाला व्यक्ति केवल आपसे निकल वाने के लिए ही सुनदर बनके आया है। वो वास्ताओं में उसका अधिकारी नहीं है। इसलिए हमारे सास्त्रों में हमारे गुरू जनोंने कहा है नाम जब को गोपनिये रखो, गुरु मंत्र को गोपनिये रखो, भगती को गोपनिये रखो, क्यों? क्योंकि अनधिकारी के सामने बोलने का मतलब ठीक उसी प्रकार है श्री कृष्ण को पूतना को प्रदान करना वो बहलूपिया है बार से केवल दिखा रहा है इसलिए अपनी भक्ती को प्रकट केवल वैश्णों के सामने करो गुरु जनों के सामने करो संतों के सामने करो सब के आगे परकट करने की आवश्चिक्ता नहीं नामा पराध में कहते हैं आप यदि किसी ऐसे व्यक्ति के सामने अपना भजन बताते हैं जिसको भजन का मुल्ली ही नहीं पता उससे भी आपका भजन घट जाएगा आपका नाम जब घट जाएगा आपकी भक्ति कम हो जाएगी दस नामा अपराद में एक अपराद है और एक और बात कहें गुरू जन भी जब तक पूछे ना तब तक नहीं बताना चाहिए कि आप कितना भजन करते हो कि कई लोगोते हो वो मिलने आते तो बैटते ही हम तो हर मही नजगे जाते हैं महराजी हर महीना के उस एक आदिशी पर हमारी बंगला लगता है ब्यारी जी में कि मैं तो अपना कोई वो रखतानी मराजी 200 लोगों को लेके जाता हूं बस मैं बैठा के जल अंदर से सब को दर्शन करा के लाता हूं इतना काय को प्रकाश करना भाई अपनी बक्ती का हम तो बहुत बालकों से कहते हैं कि भाई भजन गोप निये रखो एक बात कहें बुरा नहीं मानियेगा यह जो काउंटर वाला जो नामजप है ना कई लोगों की उंगली में लगा होगा उसमें लोग जबते रहते हैं काउंट करते रहते हैं अच्छी बात है पर मेरा ऐसा मानना है कि उस पर ना एक टेप लगा के रखा करो ऐसा टेप जिससे आपको नम्बर ना लिखाई दे कि नम्बर कितना gw कितना पहुंच गया अब एक प्रशन आया कि नाम जब की संख्या कितनी होनी चाहिए हमारे गुर्देव कहते हैं ग्यारा करो हमारे गुर्देव कहते हैं एक सू आठ करो हम तो यह कहते हैं भाई गिनों मत करो गिनती करनी है तो अपने दूशित करमों की करो कभी प्रेम गिनके किया जाता है प्रेमी एदि अपने प्रियसी को या प्रेमी अपने प्रियतम को रोज गिनाता हो कि मैंने तुमको सुबह ये बोला था, मैंने दुपएर में तुमको ये बोला था, मैंने तुमको तब इतना प्रेम किया था, मैंने तुमको तब ये प्रेम में दिया था प्रेंट ञिना थोड़ी जाता यह नाम जब अगर पुन्य की भावना से आप करते हों आपको पुन्य मिले तो तो गिनू लेकिन प्रेंट की भावना से करते हो तो जपना गिनना बंद कर दो उसको असंखे करो कि जितना हो सके उतना करो काउंटर अगर आप रखते हैं तो उस पर एक टेप लगा दीजिए वाइट टेप जिससे उसका अंदर का संख्या नहीं दिखनी चाहिए कितनी संख्या आप निश्चित मानिएगा जितने लोग भी संख्या देखके करते हैं संख्या देखते ही मान आता है एर्दे में ओह इ नाम जब गिनों मत बलकि काउंटर सब लोग खरीद लो अपनी अंगली में पहन के रखो किसी के साथ बुरा करो दवाओ हमने ये बुरा किया किसी के साथ अभद्र बोलो, दबाओ, किसी के साथ छल करो, दबाओ, किसी पर क्रोध करो, दबाओ और पर रोज रात को सुने से पहले देखा करो, ओ, 108 हो गए, आज दिन भर में 108 पाप किये मैंने, उसको गिनो नाम जब गिन करके संतोष करके सोजाते हूं, ओ, 5000 नाम हो गए, आज तो मेरे, नाम जब काई को गिनना, वो तो असंखे करो, उसकी कोई गिनती नहीं होनी चाहिए, तो नामा पराध में एक अपराध क्या है, अयोग्य के सामने अपनी भक्ती का परचार करना, यशोदा महिया ने लाला दे दिये, पूतना ने जैसी गोद में ठाकुर जी को लिया, इतने में कुछ गोपियां आई, यशोदा महिया जल्दी बहार चलो, एक पूजा करनी है, यशोदा महिया बोली, अच्छा, बेहन तुम लाला को समालो, मैं अब ही आऊं, पूतना बोली, हाँ, हाँ, मैं समाल रखा है, आप जाओ, यशोदा महिया जैसे ही बहार आई, और पूतना ने जैसे ही ठाकुर जी को देखा, ठाकुर जी ने दोनों नेत्रों पे हाथ दल लिये, छे दिन के ठाकुर जी ने छोटे छोटे हाथ ठाकर के अपने नेत्रन पे धल लिये, कितनी दुरभाग गिशाली है पूतना, उसके रूप पर सब मोहित हो गए, उसको सब देखना चाह रहे हैं, उस पर सब आक्रिष्ट हो गए, पर जिसको आक्रिष्ट होना चाहिए था जिसको रूप दिखना चाहिए था जो रूप को देखने वाला होना चाहिए उसी नहीं आँख बंद कर ले हमको दुनिया देखे क्या फायदा सबको देखती है दुनिया था पर राधार अमन हमको देखे यह बड़ी बात है कई बार अखवार में आता है कि आज पांच लाख लोगों ने बिहारी जी के दरशन किये यह बड़ी बात नहीं है कि पांच लाख लोगों ने बिहारी जी को देखा पांच लाखों में बिहारी जी ने किस किस को देखा ये बड़ी बात पूतना को पूरे ब्रज ने देखा सब ब्रजवासियों ने देखा जे बड़ी बात ना है कि पूतना को सवन ने देखो बड़ी बात ये है कि ठाकुरजी ने देखा कि नहीं देखा ठाकुरजी तो मैं कताओं मैं कहा करता हूं सभी साधक बहुत ध्यान से स सुन्दर हों कितने हो योग के हो ठाकुर जी आपको देखेंगे नहीं कहीं ऐसा नहीं हो कि हम ठाकुर जी के सामने गए और राधर्मन जी अपने नेत्रबंद कर लें क्या गलती कियें पूतना ने पूतना गलतियां तो बहुत सारी हैं पर साधकों के लिए वैश्णवों के लिए दो अपराद हैं जो पूतना ने कियें जिसकी वज़े से ठाकुर जी नजर फेर लेते सबसे पहला भजन विक्षेप क्या भजन विक्षेप भजन विक्षेप का मतलब तुम खुद भजन तो करते नहीं हो लेकिन कोई और कर रहा है तो उसमें टांगडा रहे हो उसके भजन को रुकवा रहे हो उसके भजन में किसी ना किसी रूप में विक्षेप डाल रहे हो, अगर आपका ये गुण है, दूसरे के भजन को रुकवाना, दूसरे के भजन में टांग अडाना, दूसरे के भजन में दकलंदाजी करना, दूसरे के भजन में डिस्टर्ब करना, ठाकुर जी आपको नहीं देखेंगे, ये पूतना ने किया, नंद हमको भजन करनो है, हमको किर्टन करनो है, हमको उत्सव नानो है, सब पूतना को देखने लगे, ये सबसे पहला कारण है कि ठाकुर जी ने पूतना को नहीं देखा, भजन विक्षे मत करो, बंधूं कोई साधक यदि आपके घर में हैं आपके पड़ोस में हैं आपके परिवार में हैं और यदि वो कुछ ठाकुर्जी के लिए करता है उच्छ सब करता, नाम जब करता कथा सुनता या कुछ भी करता है आप प्रयास करो कि विकशेप मत बनो करने दीजिए उसको क्योंकि विक्षेप करता ठाकुर जी को बिल्कुल प्रिय नहीं बहुत अप्रिय लगता है ठाकुर जी को तो इसलिए चाहां में कि श्री राधार अमन जी कभी अपने नेत्र हम से ना फेरें वाके लिए कोई के भजन में विक्षेप मत बनो सबसे पहला कारण ठाकुर जी ने पूतना को इसलिए नहीं देखा और दूसरा कारण पूतना को ना देखने का जो साधकों के लिए कारण बहुत सारे ना देखने के पर साधकों के लिए पूतना में दूसरा ऐसा क्या आवगणा है कि ठाकुरजी ने उसको नहीं देखा कि पूतना अपनी वास्तविकता को छुपा करके जा रही है वो अपने मूल रूप को छुपा करके गई है ठाकुरजी के सामने वैश्णव को चाहिए वो जैसा है वैसे प्रस्तुत हो ठाकुर जी के आगे अपने मूल रूप को ना छुपाए सूर्दाश जी का एक बहुत सुंदर पद है मुझे बहुत अच्छा लगता है कौन कुटेल खलका मी मौसम कौन कुटेल खलका मी मौसम कौन कुटेल खलकामी मौसम कौन कुटेल खलकामी मौसम कौन कुटेल खलकामी मौसम कौन कुटेल खलकामी मौसम जो तन दियों ताही बिसरायो जो तन दियों ताही बिसरायो जो तन दियों ताही बिसरायो एसानमक हरामी जो एसानमक हरामी मौसम कौन कुटेल खलकामी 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 मौसम पापी कौन बड़ो है मोते सब पतितन में नामी है पापी कौन बड़ो है मोते सब पतितन में नामी पापी कौन बड़ो है मोते सब पतितन में नामी है पापी कौन बड़ो है मोते सब पतितन में नामी है सूर्पतित को ठोर कहा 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 है सुनिये श्रीपति स्वामी मुसम कौन कुटेल कर लगा के मुसम कौन कुटेल कर कामी मुसम यह शब्द जो आप गा रहे थे ना यह परम्रसिक्षिरोमणी स्वामी परम्रसिक्षिरोमणी श्री सूर्दाज जी महराज गा रहे है इस भाव को जिनको साक्षा ठाकुर जी के दर्शन होते थे ऐसे सूर्दाज जी महराज कह रहे है कौन कुटेल खलकामी मुसम एकाद कोई गलत बात अपने लिए नहीं कही है कितने सारे शब्द कहें और अंत मैं तो कलमी तोड़ दे वो ले क्या पापी कौन बढ़ो है मोते सब पतितन मैं नामी सूर्पतित को ठोर कहाँ है सुनिये श्रीपति स्वामी मुसम कौन कुटेल खलकाम ये बात हम क्यों समझा रहे हैं आपको अपनी वास्तविक्ता प्रस्तुत करो ठाकुर जी के आगे आप जैसे हो वैसे प्रस्तुती करो भाई वैद्दी के आगे अपना रोग नहीं बताओगे तो चिकित्सा कैसे होगी ऐसे ही ठाकुर जी के आगे अगर अपने अवगुण आपने नहीं कहे सब को मत बताओ पर ठाकुर जी को तो बताओ मैं ऐसा हूँ मेरे अंदर ये अवगुण है ये दोश है ये पाप है ये दूशित कर्म है आप करपा करके मुझ पर अनुग्रह करूँ पर पूतना ने क्या किया अपनी समस्त दोशों को छुपा करके सुन्दर सुन्दर बाहिये आवरण बना करके गई है है तो राक्षसी पर दिखा करके क्या गई है मैं लक्ष्मी के समान सुन्दर हूँ ठाकुर जी कहते हैं जो इस प्रकार के आवरणों से ढखकर के लाता है स्वैम को मैं नहीं देखूं बाकु मेरी दर्ष्टी नाय पड़े वाप है इसलिए भया साधकों को इन दो बातों का ध्यान रखना चाहिए कि अगर ठाकुर जी के नेत्रों से आपको ठाकुर जी के नेत्रन में बसनों हो तो एक तो कभी किसी के भजन में विक्षेप मत बनो और दूसरा जैसे हो यह थात ठाकुर जी के सामने प्रस्तुत करो स्वयम को छुपाओ नहीं आज अगर किसी को देखके इरिशा हो गई ना तुरंत जाइए अपने गोपाल जी के पास बोले उस सामने वाले को पता नहीं उसकी उपलब्दी देखके मुझे इरिशा हो रही है ना तुरंत अप उस अवगुन को प्रकट होने के बाद में प्रकट रहने देते इसलिए वो अवगुन सदा के लिए बस जाता है तुरंत ठाकुर्ची को बताओ अरे भाई कमरा में कौकरोज घुस गया तुरंत मैया के पास जाते हो दोड़के हमको छपकली से डर लगता है कमरा में छपकली आ जाए तो मैं तो पूरे घर को अधर कर दूँ तुरंत भगाई जाती न अब उस छपकली को अगर आपने दस पांच दिन तक नहीं हटाया तो वो अपने जगे बना लेगी कमरे में जैसे उसको भगाने जाओगे तो वो सीधी वहीं भगेगी जहांसे कोई निकाली नहीं सकता एक्सपिरियेंस दुहू में ठीक वैसे ही अवगुण चित में प्रगट हुआ अवगुण जन्म से नहीं होते हैं अमारे अंदर धीरे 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 आते हैं जैसे ही कोई अवगुण आता है आज किसी की ऐसी बात पर क्रोध आगया जिस पर आना ही नहीं चाहिए ता फिर तो या ठीक वी आगया ऊपको तुरंट जहिए अपने हाक ओजी एक पास हे प्रञाइक सब्सक्ता करेंगे लेकिन आप क्या करते हैं, क्रोध आ गया, अब क्रोध आ गया तो उसको बीतरी रहने देते हैं, कभी ठाकुर्जी कहा कि प्रस्तुत नहीं करते, तो बीतरी रहा रहा, वो अपनी जगे जगे स्थान बना लेता, फिर ठाकुर्जी से जवाब बहुत दिन बाद कहते हैं, ठाक तुमें और फिर कथाएं सुन-सुन के सुन-सुन के महराज पूरा जीवन धक्का खाते रहो तब भी अवगुण निकल नहीं पाएगा इसलिए आज से अभी इसे नियम बनाओ जो अवगुण आता है ठाकुर जी के पास जाने का भी समय नहीं है नेत्रवंद करके राधर्मन लाल जी का इस्मरन करो किसी पर क्रोध आये तुरंत आप राधर्मन जी का इस्मरन करने लग जाओ चांद सासलोना मुखु लटें गुंघरारी हैं भोएं हैं कटीली आँखें तिरची कटारे होया के मधूरे रसीले वचन हो मेरा या पे अटक गया मन कहां गया करोध भाज गया खत्म काम उत्पन होता है चित में काम उत्पन होते तुरंत नेत्रवंद करो राधर्मन लाल जी का काम नश्ट हो जाएगा उसी समय आप अवगुण के आते ही ठाकुर जी को भूल करके उस अवगुण की इच्छा को पूरी करवाते हैं इसलिए अवगुण रुक जाता है आपके चित्त में यह भजन कीरतन तब नहीं गाना है जब कता हो तब नहीं गाना है जब समाज मिले तब गाना है जब जीवन में अवगुण आते हैं किरतन करो किसी पर कुरूधाराय किरतन करो इन इन स्थितियों में किरतन करो आपका त्रोध काम इरशा द्वेशद अभिनवेश होंता मंता चिंता सब नष्ट हो जाएगी बच्ये कहां नी बंते चिंता और यह किर्थन करने लग जाओ चिंता खत्म यह सूत्र हैं और यह सुनने से काम नहीं चलेंगे यह प्रेक्टिकल करने पड़ेंगे तो अपने अवगुण को ठाकुर्जी के सन्मुक प्रस्तुत करो कि भगवान ने पूतना को नहीं देखा कि पूतना ने जैसी अपना पयोधर भगवान के मुख में दिया भगवान ने उसके विश्कों पिया दूद को पिया पुन्यों को पिया पापों को पिया और अंत में ठाकुर्जी ने दोनों छोटे-छोटे हाथों से उसके पयोधर क को पकड़ करके प्राणई शमम रोष शमन वितो पिवत गाधम कराभ्याम भगवान प्रपिढ्यतत भगवान ने जैसे ही उसके प्राणों को खीचना शुरू किया अब तो पूतना पकड़ करके ठाकुरजी को दूर खेंचे लेकिन ठाकुरजी और कसके पकड़े और उसके को पीने लगे जैसे प्राण पीने लगे अपने अपने वास्तविक रूप में आने लगी राक्षसी बनने लगी विशाल विक्राल स्वरूप हो गया सामंच मंचाल मितिक प्रभाशनी चिलाने लगी अरे बालक छोड़ अरे बालक छोड़ ठाकुरजी को पकड़ करके छोड़ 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 ठाकुर जी ने पयोधर मुख से निकाला और छेदना के ठाकुर जी बोले मौसी जी हम पर तो पकड़ वही आवे छोड़ नो नहीं आवे और एक बार जाकु पकड़ ले न चाहे वह भगत हो चाहे राक्षे से उपर तो ठिकाने लगा कि छोड़े छेदना के ठाकुर जी जैसे ही बोल पड़े महराज पूतना तो व्याकुल हो गई भगवान ने उसके प्राणों को खीच करके गोविंदाय नमो नमा बोल पूतना मर्दन भगवान की धडाम से पूतना का विशाल शरीर गिरा सब ब्रजवासी दौड करके गए जाके अधर से ठाकुर जी को उठाया और सब ब्रजवासी लेकर के गउशाला गए गउशाला में ले जाकर के ठाकुर जी के द्वादस अंगों पर गउवरज लगाई गउव मुत्र से श्नान कराया बंधूं बागत जी में वर्णान आता है भगवान ने पूत्रना को वो सद्गति प्रदान की जो माता यसोदा को मिलनी जाए अहो वकियं स्तने काल कूटं जे घांग शयापा ये दप्य साध्वी लेभे गतिम धात्रुचितां ततोन्यं कमबादयालुं शर्णं ब्रजे भगवान ने पूत्रना को वो गती प्रदान की जो माता यसोदा को मिलनी चाहीं क्यों कि मत्व्ताउने पूछा पूत्र में ऐसा क्या दिखिग अपको जो आपनो उसको यसोदा में एक प्रदान की बहुंआ बदावी यह मां के भाति पयोधर पिलाने से हमको मारने देखो इसलिए कहते हैं ना जाने कौन से गुण पर दया निधी रीज जाते हैं ठाकुर जी को ना जाने हमारा कौन सा गुण बढ़िया लग जाए एक बार रामानुजाचारी जी ने जगनाद भगवान के जगनाद जी कितने लोग गए हाथ उपर करो वा बहिया जलंदर वासियों यहीं रहते हो क्या आप लोग अरे कभी-कभी निकसे करो पंजाब ते भार बहुत कितने बिल्कुल चार-पांच लोगों नहीं उठाए बस कब जाओगे इसी साल जाओ जितने उन्हें हाथ नहीं उठाएं सब जगनाद पुरी होके आओ भाई हर साल एक धाम तो जाया करो ठाकुर जी को प्रणाम करने तो जगनाद जी के पंड़ा पुजारी जो है वो बड़े अद्भुते ही हैं अलग ही हैं बिल्कुल पुरी द जगनाद जी के पंड़ा पुजारी तो एक बार रामानुजा अचारी जी ने क्या किया सारे पंड़ा पुजारियों को मंदर से बाहर कर दिया वोले आप लोग जो है अपने मनमानी करते हो जगनाद भगवान के साथ हम वैदक ब्रामणों के साथ जगनाद जी की सेवा करे बहुत एक प्राम्वणों के साथ सेवा करने लगे तो श्री जगनात भगवान स्वपन में आकर कि रामनुजा चार जी से बोले बोल सुनों कि मुझे उनी लोगों की सेवा बढ़िया लगती है एक रामनुजा चार जी बोले आपने वेद निर्मान करवाए आपने नियम लगता है मुझे बहुत सुख लगता है जो अपनी दोना भुजा उठा करके और हरी बोल करके नाचते हैं तो मेरों को बहुत सुख मिलता है ने सेवा करवानी है तो ना जाने कहां किसकी कैसी सेवा ठाकुर्जी को भड़िया लग रही है सदन कसाई वो तो माम्स काट करके तराजू पर तोलता था और तराजू में एक तरफ भार की जगह शालिक राम भगवान रखता था को कि उससे मांस तोलता था एक बार एक संथ ने देख लिया संथ ने देखकर करके राम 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 मुझे नहीं आप ले जाओ पंड़ी जी ले गए विद्वान और पंचाम्रत से श्नान करा करके चांदी के संगासन पर बिठा करके बढ़िया चंदन लगा के माला वाला पहना के आरती की रात्री जैसे सोये तो शाले ग्राम भगवान स्वप्न में आ गए रोने लगे यहारी जी बोले क्या होगया वगवन आपको सिवा बढ़िया नहीं हमको उसके तराजू में लुड़कने में मज़हा आता है हमको पराप इसमें चुटे आओ सके पास यह वह तराजू जब तो रखलता है उस में एधर उद्धर लुड़कते हुआ घरक्त आंश == मिलता है हंपोसिक के पास रहना है कि तो थाकुर्जी को कहा थागुर जी जाने मिफिए अ सव्हेजिन इसमें एक बात हैं आप लोग प्रशन करें सो सदन कसाई लोक मामद याद याम प्रण नहीं है वहाँ जगनात पुरी में पंड़ा पुजारियों का हरीबोल हरीबोल बोल के मटकना वो नृत्य प्रधान नहीं है सब जगे एक चीज की प्रधानता है क्या भोला पन सीधा पन सहजता सरलता वो ठाकुरजी को ज्यादा प्रिया लगती है आप जितने चतुर बनोगे ठाकुरजी उतने दूर रहेंगे और आप जितने सहज जितने भोरे जितने सीधे रहोगे उतने ठाकुरजी को प्रिया लगोगे अब भोला व्यक्ति तो कुछ भी कर सकता है चतुर व्यक्ति को पता है कि क्या उचित है क्या अनुचित है पर भोले व्यक्ति को थोड़ी पता होता है कर्मा भाई के बक्ति में क्या है भोलापन एक कथा में सुनाया करता हूं कि एक बार एक शिकारी कहीं जा रहा था तो जंगल में एक गुफा में एक संत बैटे थे बैट करके समाधी लगा के बैटे थे शिकारी ने उनको देख लिया उसको देख करके लगा कि मेरी मां कहती थी कहीं भी संत मिले तो संत के चरणों में कुछ प्रशाद बेंट करनी चाहिए तो उसने क्या किया एक हिरन को जाल में फसाया और उस हिरन को ले करके गया बेंट में संत के पास संत के चरणों में जा करके प्रणाम करके बोला जै हो गुर्देव आपके चरणों में मेरा प्रणाम संत के नेत्र को बोले कहो बिटा आपके लिए उपहार लाया हूं हिरन का बढ़िया इसको आप बनाईए इसको बढ़िया इसका मामश पकाईए आप भी भोग लगाना मुझे भी दे देना और संत जो थे बिचारे हस गए हस करके बोले बिटा राम एरे गेरे हिरन का भोग नहीं लगाते हूं हमारा हिरन तो अलग है उसने का महराजी आप आग गया तो किजिए कैसा हिरन चाहिए बारा सिंगा पकड़ करके लाऊं कि चितकवरा पकड़ करके लाऊं कि सामबर पकड़ करके लाऊं कौन सा हिरन चाहिए बताईए इस पूरे जंगल में मेरी सब जगह तक गती है तो संत ने उसको सहज बाव से का लिखो हमको कैसा हिरन चाहिए बताईए पुलबरहापीडम नडवरवपु करणयों करणकारं सबसे पहला हम जिस हिरन का भोग लगाएंगे वो मोर मुकुट पहनता है शिकारी बोला मोर मुकुट पहनने वाला हिरन बोला हां जी अच्छा और बोले करणयों करणकारं अपने कानों में कुंडल पहनता है शिकारी बोला ऐसा हेरन तो मैंने कहीं नहीं देगा कुंडल वाला हेरन और आगे सुनो बोले क्या पीली पितामबरी पहनता है गले में वेजनती माला पहनता है पेरों में नूपर पहन करके छम छम करते बांकी एदा से चलता है और सबसे बड़ा गुण क्या है इसका बोले क्या बोले अधर परवन्शी रखके वैनू बजाता है सब लोग इधर देखो इधर देखो साफधानी से सुनो अब यहाँ पर बैठे हुए संत तो भगवान का वरनन कर रहे हैं पर सामने बैठा शिकारी इतना भोला है उसको लग रहा है ऐसा कोई हिरन ही होगा उसने मन में विचार किया मैं डूढ के लाता हूं इसको और गुरुजी आप चिंता मत कर जब तक हिरन नहीं मिल जाएगा मैं भी कुछ नहीं पहुंगा सब जगे ढूड़ा उसको ठाकुर जी अब तो वो हिरन मिले ही नहीं एक दिन बीत गया दो दिन बीत गया तीन दिन में महराज उसकी आहलत ऐसी हो गई कि अब तो प्राण ही निकल जाएंगे सामने हिरन आजाते हैं तो भी बचारा कुछ नहीं कहता वो ले नहीं नहीं मेरे गुरू जी भी भूके हैं तो मैं भी भूका रहूँगा अब तो प्राण ही निकल जाएंगे सामने हिरन आ जाते हैं तो भी बचारा कुछ नहीं कहता बोले नहीं नहीं मेरे गुरु जी भी भूके हैं तो मैं भी भूका रहूँगा वो ही हिरन चाहिए मोर मुकट वारा सब जगे ढूड़ा लेकिन नहीं मिले लेकिन उसकी ये इच्छा ठाकुर जी से जाकर के छुब गए बैठा था एक ब्रक्ष के नीचे गला सूख गया है प्रान निकलने को हो रहे हैं भूक के मारे और तभी क्या देखता है कि सामने कुझ में से त्रभंग लली पिताम बरी पहने हुए जैसे ही उसने शाम सुनदर के रूप को देखा देखते ही अपने गुरु जी की लेखनी देखनी देखनी मौर मुकुट भी है कानों में कुंडल पहने पीली पिताम बरी पहने गले में इसने वेजनती माला पहनी वन्शी बजारा है कहीं यही तो वहिरन नहीं है मानों वो जैसा दिख रहा है बिल्कुल बोली यही है वो अब ठाकुर जी आगे-आगे चल रहा है वो पीछे जाला पकड़ करके चल रहा है जिससे हिरन पकड़े जाते हैं और थोड़ी दूर जाके उसने जाला फैका ठाकुर जी को उसमें बंदी बनाया पकड़ करके अपने कंदा पे टांग करके ले गया गुरुजी के पास गुफा के बाहर जाकर के चल गुरुजी जल्दी बाहर आओ आओ आपका हिरन मिल गया संत बोले पता नहीं अब कहां से कौन सा हिरन पकड़ के लाया होगा जैसे संत बाहर आये तो बाहर आकर कि क्या देखा ठाकुर जीवा के कंदा पर बैठें मोर मुकट वनसी धारी पितामबरी पेने पर कंदा पर बैठें जल्दी छोड़ इनको नीचे छोड़ नहीं नहीं गुरुजी तीन्द नाम मिला इसको नहीं छोड़ों भाज जाएगा बढ़िया इसका पकाओ इसको दोनों पाएंगे में और आप मिलकर के गुरुजी बोले अरे भाईया जिस आखशा ठाकुर जी है इनको चोड़ो तो कहने का अभिप्राय केवल इतना है कि ठाकुर जी किसी भी गुण पर रीज जाते हैं पर कब रीजते हैं जब साधक भोल हो अगला हो सडलरो सहज हो कि चतुर व्यक्ति अगर जबर जस्त लिकुछ ऐसा करेगा कर्मा बाइ की तरह बिना नाए दोकुआ बहजन मंना दंडोर लगेगा उसको नरक और जाना पड़ेगा उसको क्यों कूंकि तुम चतवर उओ तुम बोले नहीं भोले व्यक्ति की ही स्वभाव पर ठाकुर जी रीचते हैं इस प्रकार पूतना मर्दन लीला हुई भगवान अब दीरे दीरे तीन महीना के हो गए भगवान का कर्वट उत्सव मनाया गया पहली बार ठाकुर जी ने कर्वट बदली कर्वट बदलते ही महराज पूरे ब्रजमंडल में नगाड़े बजने लगे वोले कायबात को कर्वट लई है ठाकुर जी का कर्वट उत्सव था पीछे यशोदा मैया ने नंद भवन के पीछे एक बैल गाड़ी के नीचे ठाकुर जी पड़ा दिये तभी एक सक्टा सुर नाम का देत्य आया सक्टा सुर देत्य के आते ही भगवान ने अपना एक पाउं लंबा किया और सक्ट में जैसे ही मारा सक्ट तीन बार आकाश में गूम गया सक्टा सुर का वहीं वद हो गया सक्टा सुर का वद किया यश्वदा मेया आदी सब दोड़े दोड़े कहे देखे बैल गाड़ी उल्टी पड़ी है और एक राक्षस मरा पड़ा है मेया पूछने लगी बैल गाड़ी कैसे गिर गई उजे राक्षस कैसे मर को एक बालक घूम तो घूम तो आयो मेया मैं बताउं कैसे मरो बूल हाँ प Looking दि HakaiISA तेरों लाला एन एक्सोस क लंबहुत कि मया कि मैया जाने अपनों इक पाम खाएंगो और मैं पाम खाएंगा ने इतनों लंभो कियो इतनों लंबो कियो इतनों लंबो कियो और एसों लंबो करके महीया याने पीछे करके यो मारी 1001 पेल गाड़ी आकाश में तीन बार घूम गई और भाइ के नीचे राक्छी साकर मर गयो महीया बोली यहां पी आई यहो जैसी समीब गएऊ मैईया ने एक दियो वाके कान के नीचे जुट बोले नेक सो सो मेरो लाला तीन महिना को भेऊ भी याने इतनों लंबब पाम कियो लंबब करके मार दियो जुट बोले मुटे मैईया तेरी सोगंध खाके कियो मैं साची बोल लूँ तेरे लाला ने इतनों लंबा पाम कियो मेरे सामने मैंने देखी मैया बोली दुबारा आए यहां पर फिर तो एक दियो वाम है सुकाचारी जी वरणन कर रहे हैं अप्रे मयम बलं तस्य वाल कस्य नते विदु बालक जूट नहीं बोला है बालक तो सच बता रहा है कि ठाकुर जी ने लंबा पाम करके बेल गाड़ी में मारा लेकिन येसो दा मैया स्विकार नहीं कर रही है कि मेरो लाला येसो कर सके ठाकुर जी मंद मंद किल किल करके हस रहे हैं अच्छो है यह ब्रजवासी यह स्विकारी नहीं करेंगे कि मैं भगवान हूं क्यों कि प्रेम की प्रेम की प्रधानता जहां होती वहां प्रभूता नहीं दिखते प्रभूता वहीं दिखेगी जहां प्रेम कम होगा आपको किसी व्यक्ति की योग्यताइं दिखाई देती हैं तो इसका मतलब उससे प्रेम नहीं है आपको जहां प्रेम बहुत ज़्यादा होता है न वहाँ योग्यताओं का दर्शन कम होता है जैसे मा और पुत्र का समद्ध, पुत्र कितना भी स्रेष्ट हो जाए मा के लिए वो सम ही रहेगा मा के लिए वो अतिस्रेष्ट नहीं हो सकता इस प्रकार ठाकुर्जी के संग लीला हो रही है ठाकुर्जी नेक और बड़े है गए, एक वरश के है गए अब अब एक बरस के जैसे ही ठाकुर्जी भैं हैं अब तो ठाकुर्जी गुटमुन गुटमुन चलनों सीख गए हैं अपने गुटनों ते चलें पामन ते चलें यश्वता मैया इतने मैं लाला को पकड़ करके और एक सुंदर पाजेव निकार करके लाला के पामन में पहनाए द चुम चुम करतो वहो लाला पूरे व्रिजमंडल में घूम रहे हो है पूरे घर में आनंद कर रहे हो है चुम चुम बाजे पायलिया मेरे घर आए लाला मेरे घर आए चुम चुम बाजे पायलिया हमने पुछली जन्माश्टिमी पर एक निवेधन किया और इस बार लाखों वहिश्णवों ने उस निवेधन को स्विकार किया हमने निवेधन किया था कि अगली जन्माश्टिमी पर सब अपने लाला कूप आजे पहने हो और कहीं से खरीद के मत पहने हो कोई सुनार की दुकान पर जाके बनवा करके पाजे चुम चुम अवाज आती हो अपने अपने ठाकुरन को पहने हो और प्रतिक्षा करियों के काउदना रात्री में वो इस्वर सुनाई दे जो हुमारी लाला ने अपने चरणद में पेन रखे हैं भाईया पहले तो विश्वास मन में जगाओ कि लाला काउदना अवाज करके सुनावेगो तब ही अवाज सुनाई देगी नहीं तो नहीं देगी अब की जनमाश्थ में हमने नहीं बात कही है अब कमर में कौंधनी पेनाओ कौंधनी में भी छोटी छोटी गंटी लगवाई लो घर के लाला कुँ ऐसे मत रखो बडिया ऐसे रखो कि माराज नेक भी एरेंस तो भी आवाज हो वे ये शोदा मईया ऐसे ना रखे लाला कु ऐ ऐसे ऐसे आभूशन पहना के रखे कि लाला नेक हिले सोई छम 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 कितनी अवाज आ जाए क्यों ये शोताओं ये पूरो ध्यान रखे लाला कहीं भाज नहीं जाए कहीं हमारे घर को लाला भी भाज नहीं जाए ऐसे ऐसे आभूशन पहना के रखो बाजू बंद में भी नेक नेक स्वर्वाले बाजुबंद पहनाओ, कडूला भी स्वर्वाले पहनाओ, कौंधनी भी स्वर्वाली पहनाओ, माला भी स्वर्वाली पहनाओ, नेकों हिले सो महराज पतों चल दाएगी हिलो लाला ओ मेरे घर आए लाला मेरे घर आए काना मेरे घर आए सुमसुम बाजे माई अलिया है ज avis देख। ना वे काना मेरे घर आए लाला मेरे घर आए काना मेरे घर आए ओ मनुण नंस दो गए लाला की कर दो कर दो हम दो कि अ कर दो दे खुब जगाइ तो रेने अधेरी चंद्र स्वरूपी आ गए आ गए और मात ये शोदा सब सखियन को भागए भागए मात ये शोदा सब सखियन को भागए भागए आंधे काली का मरियां मुखमल कावे काना मेरे घर आए लाला मेरे घर आए चुम चुम बढ़े पैलियां जब देख लावे काना मेरे घर आए लाला मेरे घर आए जब देख लावे काना मेरे घर आए लाला मेरे घर आए सुनकर चुम चुम सक्या सुद्वद खो गई मैं तो दर्शन करके पावन हो गई मैं तो दर्शन करके पावन हो गई मैं तो दर्शन करके पावन हो गई हो गई तैसे त्यारे सांगरियां मुकमल खावे काना मेरे घर आए लाला मेरे घर आए लाला मेरे घर आए लाला मेरे घर आये, वाजे पाय लिया, चमी दिख नावे काना, मेरे घर आये डाला, मेरे घर पूरे विश्व को चलाने वाले ठाकुर जी आस्वेम गुटमुन गुटमुन चल रहे हैं यशोदा मेरे दो उंगली लाला के आगे करें, सोई लाला अपनी कोमल उंगली इन से यशोदा मेरे के उंगली पकल लें, मेरे जैसे ही लाला को उठावें, सोई ठाकुर जी खड़े आये जाए, मेरे नेक नेक चलावें, लाला नेक नेक चलें, सोई मेरे अपनी हातन को हटा अब ठाकुर्जी कभी इत्कु जामें कभी उत्कु जामें घवड़ा जामें रोते रोते मया से मया में गिर्वे बार हूं अब बोल तो सके ना है लेकिन ठाकुर्जी के सब छबी देखकर के आकाश के सब देवता कह रहें जय हो धन्य है ठाकुर्जी पूरे विश्व को चल आने वाले हास्वेम चलना सीख रहे हैं दीरे धीरे ठाकुर्जी चलनों सीख गए अब ठाकुर्जी बिना सहारे के भी नेक नेक धीमे धीमे अपने चरणन को आगे बढ़ा करके चल ले मैं अब यशोदा मैय एक-एक करके स्टेज बढ़ा रही ए ठाकुर्जी के ठाकुर्जी को पकड़ करके मैया ले गई अब कहां बोले अब देहली पार करनों सीख लाला अब तूँ चलनों तो सीख गयो अब आजकल तो घरों में देहली होती नहीं पुराने मंदिरों में भी मिल तो थाकुर जी पहले तो देली देखें जिक एसे लांगू में अपने पाम उठामें अब मैया के समान लंबे तो है नहीं तो एक पाम उठामें और ऊपर जैसे रखते हैं डेली के तो नीचे वार पाम उठाम उठाम जाए तो थाकुर जी रोल लग जाए आहा कितनी सुंदर छबी है थाकुर जी के दीरे दीरे मैया ने नेक नेक ठाकुर्जी को साहरो दियो की नेक चड़नों सिख गए अब दो-चार दिन में ठाकुर्जी देली पर चड़नों तो सिख गए अब मैया कह रही पल्ली पर उतर लाला तो ऐसो है कि जहां थे ठाकुर्जी चड़ रहे हैं वहां से देली उची कम है पल्ली तरफ जहां उतरनों मा गहरी बहुत जादा है तो ठाकुर्जी चड़तों गए अब कैसे चड़े हैं आँख बंद करके सब लोग इमेजिनेशन करो उसका रूप देखो कि श्री नारज जी महाराज इसका वर्णन कर रहे हैं कि शुति मपरे स्मृति मपरे भजन्तु भव भीता नीतिम अपरे अहम्तु नंदम व्रंदे यस्या लिंदे ब्रह्म वस्ताह पुले कैसे लग रहे हैं ठाकुर्जी बुले देली पर चड़तों गएं तो चड़े कैस लेट करके अपने बाम चरण को नीचे लड़का रहे हैं और नीचे लड़काके देहली हाथ अन्सवा पगड़के दीरे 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 धीरे ठाकुर्जी नीचे सरक रहे हैं कि पामन को प्रत्वी जैसे इस पर शोगी तो ही हाथ छोड़ दूंगो नीचे आ जाओंगो लेकिन दी में ठाकुर्जी जैसे खिसक रहे हैं अपने पाम के छोटे-छोटे अंगुठान से हिला हिला के देख रहे हैं कि नीचे जमीन आई की नहीं आई आई की नहीं आई नेक और सर के आई की नहीं आई अब स्थिती ये आगई कि एक हाथ और एक पाम से ठाकुर्जी देली पर लटक गए हैं और एक पाम नीचे लटका करके अपने अंगुठा से देख रहे हैं धरती आई की नहीं आई तब भी नहीं आई तो ठाकुर्जी लट नहाराज के रहे हैं जय हो जय हो जय हो मैंने वेदों में ढूड़ा मुझे परमात्मा नहीं मिला मैंने शृतियों में ढूड़ा मुझे परमात्मा नहीं मिला मैंने वेकुंट में ढूड़ा मुझे परमात्मा नहीं मिला अरे मिल गया मिल गया मिल कहां मिला बोले वरंदाव जीके दर्शन की हैं, उनकी सफ़रूप को देख कर करें कभी यो नहीं लगता होगा, इस सभासन से उतरते कैसे होऊगे नीचे, जैसे बालक सिधी से कैसे उतरता है, बालक सीधे नहीं उत caution अल्टा हो करके पहले पाम नीचे धरेगा, फिर हाथ से उपर को नीचे करेगा बड़ा सुन्दर लगता है मैं तो कुई बालकों की हरकत होती मैं उसमें ठाकुर जी कही सोचता हूं ठाकुर जी कैसे करते होंगे इसलिए हमारे ब्रज के रसक कहते हैं पौन बावेया को पार प्रेम ने दिया की सदा उल्टी बहे था और उसी में एक पंक्ति है मुझे पंक्ति याद ने बोले वामन बन करके गये थे बली के यहां कि दो पकस्तें तीनों लोक नापली आ इन्होंने और हैंन से यस वदियो समी की ताकुर जी नहीं नांगी जा रहिए यहां दैली लागवे में इनके पाम शोटे पड़ रहे हैं किस लिए छोटे पड़ रहे हैं वो ले पाम छोटे नहीं पड़ रहे हैं देली उची नहीं पड़ रहे हैं प्रेम है इसलिए ठाकुर जी लांग नहीं रहे हैं इसलिए ठाकुर जी उसको पार कर नहीं रहे हैं एसी मधूर मुदूर लीला ठाकुर्जी कर रहे हैं बड़ सुनाता हूँ अब थाकुर जी दीरे दीरे बोलनों सीख रहे हैं आप रोज नंबर लगता है मैं तो ये पास आगे बोलते हैं ये सहथ हम अपना नाम बूलाती है थाकुर्जी मंद मंद मुस्काथए किसी का नाम Νहीं भोलते थाकुर जी ने सभसे पहले क्या बोला पता है मेया पीछे पड़ी रहती लाला गोध मेलेके लाला बुल म precisa लाला बोल मैया लाला बोल मैया थाकुर्जी एक दिन मैया यमना जल भरने जा रहे हैं लाला ऐसे कमर पर लटका रखे हैं और कागरी पकड़ करके जा रहे हैं थाकुर्जी मैया की चुनरी पकड़ करके वासों खेल ले हैं और खेलते खेलते थाकुर्जी बोले गई या सबस परश के ठाकुर जी है गए तुत्रा तुत्रा करके बोलनों सिग गए एक दिन मैया की गोद में लेटे हैं और मैया से कह रहे हैं कहा चंद्र खेलों ना ले हूं सुमया मुरी चंद्र खेलों ना ले हूं सब लोग आओ चंद्र खेलों ना ले हूं सुमया मुरी चंद्र खेला और देवन को देव तो हूई बद्रमे के लेगा ओ ऐसो ओ ऐसो ओ ऐसो चटक मटक सो ठाकुर तीनों लोगन हूं मैना ओ ऐसो चटक मटक सो ठाकुर तीनों लोगन हूं मैना ओ ऐसो चटक मटक सो ठाकुर तीनों लोगन हूं मैना ओ ऐसो चटक मटक सो ठाकुर तीनों लोगन हूं मैना बड़े बड़े असुरन को मारे बड़े असुरन को मारे नाग काला की ज़ा हो बड़े भजिये कुवर कनहिया व्रंदा वनसां चोधन भैया अरी नाम व्याज जी कहते हैं कनक कूट को टिक लगत जिये भजिये कुवर कनहिया व्रंदावन को आप कब पहचान सकते हो ध्यान से सुनना मेरू परवत के समान कनक याने की स्वर्ण अब मेरू परवत के समान स्वर्ण तो हमारे पास नहीं है पर एक प्रकार से यह मालने तो जितने भी संसार में आसकती जन्य हमारी भाव हैं जहां जहां भी हमारी आसकती है इन सबके प्रति आसकती का जब तक तियाग नहीं कर दोगे तब तक आप ब्रण्दावन को समझी नहीं सकते हैं श्री हरी राम व्याज़ी इस पश्ट कहते हैं आपकी एक स्थान में भी आसकती है तो आप ब्रण्दावन को पहचान नहीं पाऊगे जब तक सब जगे से आसकती आपकी निरासक्त नहीं हो गए तब तक आप वरंदावन को पहचानने में असक्षम हो कनक कूट कोटिक लगत जिये जब तक इतना बड़ा त्याग नहीं करोगे भजिये कुमर का नहीं आँ ठाकुर जी को भजो सब को त्याग करके तब कमा पाओगे किसको वरंदावन सांचो धन भाईया तब वरंदावन मिले। सामाने नहीं हैं वरंदावन किश्वरी जी की किरपा उती है तब ही वरंदावन प्राप्त होता है। कई लोग प्रश्न लिक लिक करके बेचते हैं कि वरंदावन वास कैसे मिले, अखंड वृजधाम वास कैसे मिले, एक बात तो पहले क्लियर कर लीजे कि आपको तन से नहीं बसना है वहाँ, आपके मन में वरंदावन बसे, वरंदावन अचल स्थान नहीं है जलंदर की तरह, जलंदर हमेशा यहीं रहेगा, सौ वर्श बीद जाएं, सौ वर्श पहले, हजार वर्श बास भाद भी जलंदर यहीं रहेगा, पर वरंदावन अस्थान अस्थिर है, वरंदावन एक जगे नहीं टिकता, वाताबरन प्रगट कर दो तो आपका जलंदर भी व्रिंदावन बन जाएगा अभी यहाँ पर थोड़ी देर ऐसी चर्चाएं होने लग जाएं थोड़ी रसकी चर्चा होने लग जाएं आप निश्चित भूल जाओगे कि आप जलंदर में हो लोग तो भूल भी चुके होंगे कि अम जलंदर में हैं है यह अनुभवी नहीं होता होगा इसका मतलब क्या है व्रिंदावन वायू की तरह है जहां उसको भजने वालों की संक्या बहुत होती है व्रिंदावन वहीं प्रगट हो जाता है वरन्दावन वहीं आ जाता है बक्ति मति मीरा भाई जहां बेट जाते हैं दी वरन्दावन वहीं प्रगट हो जाता था श्री चतन्य महाप्रभू जहां बेट जाते हैं दी वरन्दावन को वहीं आना पड़ता था तो इसका मतलब क्या है स्वामी श्री हितरवंश महाप्रभु के एक परम सिश्य हुए उनका नाम था वीठल दास क्या नाम था वीठल नहीं वीठल दास तो वीठल दास जी के चरित्र में आता है कि आप एक दिन यमुना तट पर बैठे थे और श्री इतरवंश महाप्रभु आदी सब आचारी जन बैठके चर्चा चल कर रहे थे राधावल्लव जी का राजभोग पा रहे थे तभी जूनागड से गुजरात के जूनागड से प्रधानमंत्री पद के लिए एक नमंत्रन पत्र आया और इतरवंश महाप्रभु ने जैसे उस पत्र को पढ़ा तो उसमें लिखा था कि हे महाप्रभु जी आपके चरण सेवक्ष्री वीठल दास जी को हम बहुत योग के समझते हैं प्रधानमंत्री पद के लिए आप प्रधानमंत्री पद के लिए तुमको उम्मीद्वार माना गया तुमको चुना गया है तो यह बात सुनते ही विठल दाजी रोए महाप्रभु जी किरपा करो कि मुझे व्रंदावन से ना जाना पड़े मैं सब छोड़कर के व्रंदावन इसलिए तो नहीं आया था कि पुना मुझे प्रधानमंत्री बना दिया जाए तब आचारी चरण ने उनको आग्या दे दी और आग्या दे करके कहा कि तू जा जाकर के प्रधानमंत्री पद्वी स्विकार कर वीटल दाजी कहने लेगे मै में और व्रंदावन के बगयर किसे रहूंगा वले क्व व्रंदावन के बगयर नहीं रहेगा वरन आवन तेरे पहितर रहेगा तू जब चाहिएगा तब रंदावन तेरे सामने प्रगट हो जाएगा और यह आग्या मान कर कि विढ़लदाश जी जैसे गए वहां जाकर के रहने लगे एक दिन का इसा बात है कि द्वारीका दर्शन करने के लिए गए तो द्वारीका में जाके उन्होंने द्वारीका दृष जी का दर्शन नही है रहे हैं हुए अच्छा इतनी बड़ी स्थिती हो गई तुमारी कि अरे तुम इतने बड़े नहीं हो गए हो कि तुम सब जगये इस भाव में रहों कि श्री जी नहीं है तो ठाकुरू जी का दर्शन नहीं होगा तो ठाकुर जी का दर्शन नहीं होगा वीठल दाज जी को अपनी मान की नहीं पर हाँ गुर्देव के मान पर थोड़ी से ठेस लगी गुर्देव ने तो मुझे आज्या करिये कि व्रिंदावन मुझे में बसेगा बोले कि राजन मैं सत्य कहता हूँ कि मैं श्री जी के बना ठाकुर जी को नहीं देखूंगा बोले इतनी उची स्थती हो गई हो तुमारी तो यहीं व्रिंदावन प्रकट करके दिखाओ वीठल दाज जी ने तुरंत अपना वक्ष खोला और उनके रों से ही वरंदावन के सुंदर यमुना जी का वरंदावन के सुंदर لता गुल्म पत्रों का वरंदावन मैं राधावलवलाल जी का राजा को द्वारी का में बैठे-बैठे दर्शन हो गै राजा तुरंत नदमस तक हो गए बोलो मुझछ छमा करो इसका मतलब क्या है? ऐसा एक के साथ नहीं हुआ स्वामी शी हरदाश जी महराज ने ओर्चा के राजा मधुकर शा को जब मधुकर शा सब छोड़ करके वरंदावन बसने लगा तो स्वामी जी महराज बोले कि यही स्थिती होती थी मधुकर शा के साथ वो जहां दृष्टी गुमाता था वहां वरंदावन प्रकट हो जाता था बस वरंदावन को प्रकट करने के लिए दो लोगों की किरपा चाहिए आप जलंदर में वरंदावन दरशन करोगे पहले तो श्री जी और दूसरे आपके गुरु देर बंधू एक बात हमेशा याद रखना सबसे बड़ा जब सबसे बड़ा तब सबसे बड़ा अनुष्ठान सबसे बड़ी भक्ति यदी कोई है तो वो प्रयक्षती गुरु हुप्रीतो केवल अपनी निष्ठा से गुरु प्रसन्न कर दो गुरु प्रसन्न यदी हो गया तो कुछ भी संभव है आपके लिए इसलिए भया वरंदावन अचल नहीं है सचल है माफ कीजेगा अगर वरंदावन जाने के लिए आप तडबते हो रुदन आता है ना आपको तो इसका मतलब है कि आप अभी वरंदावन को पहचान नहीं पायो वरंदावन तो वहीं आजाएगा जहां आप बस वो भाव चाहिए उसको प्रकट करने के लिए कितनी बार द्वारिका में ठाकुर जी ने वरंदावन प्रकट करके वरंदावन का आस्वादन किया है इसलिए वरंदावन को सामान निमत समझो वरंदावन एक अध्भूत स्थान है धन है वरंदावन भगवान वरंदावन पहुंचे वरंदावन जाकर के सबसे पहला भगवान ने अघासुर का वद किया अघासुर के वद के पस्चात वन भोज कर रहे ते ठाकुर्जी कितना सुन्दर चरित स्वरू पे ठाकुर्जी का विप्रद वेनुम जटर पटयो शांग वेत्रे जकच्छे वामे पाने म्रशन कवलं तत्फलं लांगुलीशू तिष्ठन मढ़े सुपरिश्विदो हासयन निर्म भिस्वे स्वर्गेलो के मिशती भी भुजे यग्य भुपाले के लिए बहुत ध्यान चे सुनना ठाकुर्जी कैसे बैठे हैं वन भोज कर रहे हैं चारों तरफ गौलबाल बैठे हैं बीच में ठाकुर्जी बैठे हैं वो कैसे बैठे हैं वो ले वामे पाने म्रशन कवलं अपने बाम हस्त कमल में ठाकुर्जी ने रोटी गुमा गुमा के ऐसे पकड़ रखी है अपने बाम हाथ के कांक में ठाकुर जी ने वंशी दवा रखी है दायने हाथ के कुक्षी में ठाकुर जी ने कांक में ठाकुर जी ने श्रंगी दवा रखी है गया बुलावेवारी ऐसे बैटें ठाकुर जी और एक हाथ में ऐसे रोटी को रोल बना करके बैटें और दूसरे हाथ में वो लेखा तत फलम लांगुलीशु उंगलियों के बीच में अलग-अलग अचार दवा रखें यहां पर आम का अचार, नीवु का अचार, मिर्ची का अचार, टेंटी का अचार और हाथ के बीच में यहां पर चट्नी रखी है एक बार रोटी खाते हैं फिर एक अचार चाट लेते हैं पर रोटी खाते हैं फिर दूसरा अचार चाटते हैं पर रोटी खाते हैं फिर चटनी चाटते हैं पर रोटी खाते हैं पर दूसरे से कहते हैं तु अपनों भी खवा तुका लेके आये होगे और सब ग्वाल बाल आनन्द में भरवर के सवन के घर को पा रहे हैं और बीच-बीच में हस रहे हैं यहां पर वरन के तिष्ठन मद्धे सुपरिश्रुही दो हा सयन निर्म विश्वे हसते हसते ठाकुर जी कभी-कभी लोटपोट हो जाते हैं गिर जाते नीचे ऐसी बात कर रहे हैं सब गौल-ब आपड़ी दद्दारी के मैं बताओं पकड़ियो दोड़के ठाकुर जी गए और ठाकुर जाके देखी तो मद्धुमंगल मोहते लगा के सबरी कड़ी पीरो ठाकुर जी एरे छुपके सबरी पीरो हमको देनी ना पड़े चल ला मूख कुखवा अन्ना लाला बड़ी कट् लेकिन या रूप को देख करके ब्राम्माजी को बोले राम, राम, राम जे भगवाने इसलिए कहते हैं ठाकुर जी की लीला पर शंशे ब्राम्मा भी हो गया तो हम तो सामानने मानवे बास्तों में शंशे प्रगट होता कब है जब आप केवल ज्यान के मारगे को अपनाते हो केबल वैराग्य के मारगे को अपना तो प्रेम के मारगों को छोड़ देते हो वर्णावन में गोपी बनना आनिवार ये क्यों है नहीं तो ठाकुर जी की हर लीला पर प्रश्ण चिन्न उठ जाएगा ये कैसे कर दिया ठाकुर जी ने अरे कहां कहें इतनी गोपनी अंतरंग लीला होती है मैं तो बहुत कम कथाओं में सुनाता हूँ उन लीलाओं को तो आप सुनी नहीं पाओगे आप सोचोगे ये कैसे भगवान कर सकते हैं लेकिन ठाकुर जी सब सर्व समर्थ है ब्रह्मा जी को मोह हुआ बगवान ने ब्रह्मा के मोह को दूर किया इस प्रकार बगवान के लीला चल रही है आगे ठाकुर जी ने धेनु का सुरका वद्ध किया कालिया नाग यमना जी में प्रविष्ट हो गया था भगवान ने कालिया नाग के उपर निर्त्य करके उसको भी वहां से निकाला दो बार आग लगी ब्रिजमंडल में दोनों बार ठाकुरजी पी गए अब आया वेणू गीत शिमत भागवत का सबसे सुन्दर गीत है वेणू गीत बरहा पीणं नटवरवपु करणयों करणकारं विप्रदवासह कनक कपिसंबैजयं तीम्चमालां रंध्रान वैणों अधर सुधया पूरयं गूप व्रिंदै व्रंदारन्यं स्वपदरमनं प्राविशद गीत कीरते गूपियों ने सबसे पहला गीत यदि कोई गाया है भागवत में तो वो है वेणू गीत वेणू गीत में गूपियां एक बात कहती है हे आँख वालों मानवों आपको आँख तो मिली लेकिन इन आँखों से यदि आपने शाम संदर को नहीं देखा इन आँखों से यदि नंद नंदन को नहीं देखा है तो आपने आँखों को पाकर के कुछ नहीं देखा संसार तो देखा सुंदरता है तो देखी लेकिन श्री कृष्ण नहीं देखे ऐसे सुंदर शाम सुंदर नहीं देखे गूपियां वर्णन करती है कान तो मिले लेकिन इन कानों से कभी श्री कृष्ण का स्वर नहीं सुना हात तो मिले लेकिन इन हातों से कभी कृष्ण को छू करके नहीं देखा वक्ष तो मिला लेकिन इस से कभी कृष्ण का आलिंगन नहीं किया पैर तो मिले लेकिन इन पैरों से कभी श्री कृष्ण के साथ थिरक करके नहीं किया तो सर्वांगिन देह को मिलने का धिकार है आपको कि आपने इस देह का मूल उपयोग तो किया ही ने नित्रों से कृष्ण को देखो, कानों से कृष्ण को सुनो जिहुआ से उनके अधरामृत का रस ग्रहन करो, हातों से उनका इस्परश करो सर्वांगिन देह को मिलने का साफल्य कब है जब इस देह को स्री कृष्ण अंगिकार करें गोपियां केती हैं बिना कृष्ण अंगिकार किये यदि आपने प्रान त्याग दिये तो आपने प्रतवी पर आकर के अपना पूरा जीवन व्यर्थ गवा दिया ऐसी सुन्दर छवी गोपियां ठाकुर जी की रूप के छवी का वर्नन करते हैं इस प्रकार वेणू गीत कहा आगे भागवत में मतुरा की गोपियों पर कृपा की भगवान ने और तत पश्चाद गोवर्धन लेला का कथा आती है अब गिर्धर लाल जी भी पधारेंगे हम सबको दर्शन होंगे आज गोवर्धन लेला है कथा में तल बंधूं सुबह का सत्र तो आपको पता ही है सबको एक खटा होना साड़े दस बजे तक तलाव मंदिर, देव तलाव मंदिर वहां हम सब लोग अनमाचलिसा का पाट करेंगे उसके बाद कल कथा में रुक्मनी विवा होगा और परसों कथा यहां विश्राम होगी दोनों दिन कथा का समय यही रहेगा वैसे तो परसों हमें निकलना है लेकिन परसों हम सोच रहे हैं कि हम ठीक छे बजे मंच पर बैठे ही जाएंगे ताकि नों साड़े नों बजे तक कथा करके और फिर हिसार प्रस्थान करेंगे हिसार में चार दिन का जगनात रसामरत श्री जगनात जी की रस कथा का वहां पर वाचन होगा उसको इस्रवन करेंगे आईए अब गोवर्धन लीला की ओर हम सब लोग बड़े प्रेम और भाव से चलें गिर्धर लाल जी आएंगे तो मंच पर जादा लोग इखटे मत होना आरती की समय यहां से आप स्क्रीन पर और कुछ आगे वाले जो लोग है वो तो यहीं से दर्शन कल ले ना लाल जी का और आज आरती भी आप मंच से नहीं होगी हमें उतर के ठाकुर जी की आरती करेंगे इस प्रकार आज लीला होगी सब ब्रजवासी अपने अपने घर चपन भोग बना रहे हैं ठाकुर जी न जाके नंद बावा सो कहीं बावा जे चपन भोग कोन के काज़े बनने हैं पावन की लाला हम सब ब्रजवासी किसान हैं और हम किसानन को देवता है इंद्र सबस्तिर ने इस सबन में हमारी फसल खराब नाए हो खें यहल मारे हम लोग साल में एक बार इंद्र की पूझा करें ठाकुर जी ने यहां पे ज्यान उपढ़ेश किया करमनः जाय ते जनतू